Hello everyone, I'm back. So I'm back here on this wow platform of Magnet Brains. This is Swati, your English educator from Magnet Brains. And now we are going to continue our topic. क्या है हमारा टॉपिक? Direct indirect speech. क्या समझा हमने कि डायरेक्ट और indirect speech क्या होती है? अगर कोई आप, मैं और मैं किसी से बात कर रही हूँ और जब उसने मुझसे कुछ भी कहा और जब मैं किसी थर्ड पार्टी को वो बात बताती हूँ, मुझे दो तरीके होते हैं मेरे पास। या तो मैं उसको किस तरीके से बताऊंगी, उसने जो बोला एग्जैक्टली वैसे का वैसा कट कॉपी पेस्ट कर दिया, या तो मैं अपने शब्दों में बता देती हूँ, ठीक है। तो जब मैं डायरेक्टली कोट करती हूँ उसको, तब उसे कहते हैं हम डायरेक्ट स्पीच। और जब मैं अपने शब्दों में बताती हूँ लेकिन उसकी बात पूरी की पूरी पहुँचाती हूँ, उसको कहते हैं indirect speech या रिपोर्टेड स्पीच, क्योंकि एक जगह आप रिपीट कर रहे हो जिसे हम कहते हैं डायरेक्ट स्पीच, और एक जगह आप सामने वाले की बात को रिपोर्ट कर रहे हो, ठीक है, रिपीट नहीं कर रहे, रिपोर्ट कर रहे हो, उसे हम कहते हैं indirect speech, ठीक है। अब ये जो है एक बहुत स्कोरिंग टॉपिक है, क्योंकि अगर अभी आप सेवेंथ में हो, सिक्स्थ में हो, फिफ्थ में हो, या एट्थ में हो, टेंथ में हो, ट्वेल्थ में हो, आपके लिए ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एक तो आपके स्कूल में तो छोड़ो आएगा ही आएगा, लेकिन मान लो if in future you feel कि आपको किसी भी एग्जाम को क्रैक करना है, किसी भी एग्जाम को, सो ग्रामर में ये बेसिक क्वेश्चंस आते ही हैं, ठीक है। सो now let's continue. हमने लास्ट में कहाँ रुका था? हमने लास्ट वाले वीडियो में देखा था कि जब हम कन्वर्ट करते हैं डायरेक्ट स्पीच को indirect speech में, तो कुछ फैक्टर्स होते हैं जो चेंज हो जाते हैं। एक सिंगल सेंटेंस में सात चीजें होती है जिनका हमें ख्याल रखना पड़ता है। पहला होता है रिपोर्टिंग वर्ब्स। रिपोर्टिंग वर्ब्स क्या होते हैं? जैसे मैंने कहा he said let's go to play, तो ये जो वर्ड सेड है ये एक रिपोर्ट कर रहा है, इसलिए इसे हम रिपोर्टिंग वर्ब कहते हैं। फिर होते हैं मॉडल्स। मॉडल्स कौन से होते हैं? Can, could, shall, should, will, would, have to, may, might, all these things. इन्हें हम कहते हैं मॉडल वर्ब्स। तो डायरेक्ट स्पीच से indirect speech में मॉडल्स कैसे चेंज होते हैं। थर्ड हम पढ़ेंगे टाइम। जैसे किसी ने बोला अभी या तब, तो मैं टाइम को एग्जैक्टली कैसे चेंज करती हूँ। सिमिलरली प्लेस, प्रोनाउंस, टेंसेस और लास्ट में है पंक्चुएशन। ये सेवन चीजें डायरेक्ट स्पीच से indirect speech में पूरी की पूरी बदल जाती हैं और हमें हर चीज़ को डिटेल में समझना है कि अगर ये होता है तो हम क्या करेंगे, अगर वो चेंज आता है तो हमें क्या करना है, ठीक है। सबसे पहले let's see the steps for changing direct speech into indirect speech, ठीक है। सबसे पहले हम देखते हैं कि कौन-कौन से स्टेप्स होते हैं। स्टेप नंबर वन, अब ये जो स्टेप्स हैं ये हम यहाँ पे समझेंगे भी, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहला आपका सेंटेंस है, सबसे पहला स्टेप है change the reporting verb as per the type of sentence. अब मैंने अगर यहाँ पे कहा, मान लो he said ठीक है, he said, uh, do you want coffee, do you want some coffee, ठीक है, क्वेश्चन मार्क। अंडरस्टूड? अब जब मुझसे ये कहा गया he said do you want some coffee, अब सबसे पहले जब डायरेक्ट स्पीच को indirect speech में चेंज कर रहे हो, देखो ये सेंटेंस तुम्हारा कौन सा सेंटेंस है। क्या ये एक सिंपल सेंटेंस है, मतलब असर्टिव या डिक्लेरेटिव है जो सिंपल एक स्टेटमेंट बता रहा है? क्या ये जो सेंटेंस है तुम्हारा ये कोई एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है जिसके लास्ट में एक्सक्लेमेशन आ रहा है, या ये कोई क्वेश्चन पूछ रहा है, या ये इंपेरेटिव है, कोई रिक्वेस्ट कर रहा है या ऑर्डर कर रहा है। अकॉर्डिंगली अब देखो यहाँ पे एक क्वेश्चन कर रहा है, ठीक है, क्वेश्चन कर रहा है, क्वेश्चन में पूछना बोलते हैं। अब मैं जब चेंज करूंगी अपनी स्पीच तो मैं बोल सकती हूँ he asked, ठीक है, he asked, क्यों? क्योंकि उसने पूछा है। तो मैं इस रिपोर्टिंग वर्ब को अपनी indirect speech में as per my sentence change कर सकती हूँ। अगर सिमिलरली मान लो कोई रिक्वेस्ट किया होता है, he, he said please open the door, अगर सेंटेंस ये होता तो मैं बोलती ही रिक्वेस्टेड, ठीक है, ही रिक्वेस्टेड। अगर किसी ने बोला होता he said do you know where the principal's office is, तो मैं बोलती ही इंक्वायर्ड। तो अब हम देख लेते हैं यहाँ पे कि जो कुछ यूजुअल रिपोर्टिव वर्ब्स होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं। अगर कोई क्वेश्चन वाला स्टेटमेंट है, अगर मान लो कोई सिंपल डिक्लेरेटिव स्टेटमेंट है जैसे कि I am a good boy, तो he said का सेड ही रहेगा, तब मुझे कुछ करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। असर्टिव सेंटेंसेस में सेड को आप सेड ही लिख सकते हो। अगर आप कोई क्वेश्चन वाला स्टेटमेंट है आपको जो आप कोट कर रहे हो, तो आप उसको क्या बोल सकते हो, इधर आप बोल सकते हो he asked, या आप बोल सकते हो ही एनक्वायर्ड। एनक्वायर्ड मतलब कोई इंक्वायरी करना, ये ऑफिस कहाँ है, ये रास्ता कहाँ है, ये होती है इंक्वायरी। और एक होता है ही डिमांडेड, मुझे बताओ तुम कहाँ गए थे। तो मम्मा जो आपसे पूछती है ना वो क्वेश्चन नहीं करती, वो डिमांड करती है, मुझे बताओ तब से एक घंटे से, पिछले एक घंटे से तुम कर क्या रहे हो। So she demanded to know, ठीक है। तो इस त-, she asked, she inquired और डिमांडेड, या आप ये भी बोल सकते हो she questioned. एक सिंपल वर्ड है she questioned, ठीक है। अगर इसी की जगह कोई इंपेरेटिव सेंटेंस है, मतलब जहां पे आप या तो रिक्वेस्ट कर रहे हो, कमांड कर रहे हो, ऑर्डर कर रहे हो, तो आप बोल सकते हो she requested और ऑर्डर्ड और एडवाइज्ड और कमांडेड, कुछ भी बोल सकते हो, ठीक है। जब हम एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस की बात करते हैं तो आप क्या बोलोगे, she exclaimed. अब यहाँ पे एक्सक्लेम्ड विद एडमिरेशन, मान लो आप किसी चीज को एडमायर कर रहे हो, wow what a beautiful flower, तो आप उस फ्लावर की ब्यूटी को एडमायर कर रहे हो, मोहित हो रहे हो आप उससे, तो आप क्या कहोगे, She exclaimed with admiration, ठीक है। अब मान लो आप किसी चीज से बहुत ज्यादा दुखी हो, so she exclaimed with regret, oh no I shouldn't have done this, तो आप बोलोगे she exclaimed with regret. Similarly अगर आप सरप्राइज्ड हो तो आप बोलोगे she exclaimed with surprise. तो अब आपके रिपोर्टिंग वर्ब इस तरीके से चेंज होते हैं। ये हमारा पहला स्टेप है कि हमें रिपोर्टिंग वर्ब को चेंज करना होता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है हर सेंटेंस में, असर्टिव सेंटेंसेस में आप सेड को सेड लिख सकते हो, ठीक है। अब स्टेप टू, ओके, स्टेप टू क्या है? Remove the comma that separates reporting verb and quoted statement and put that. अब ये हर सेंटेंस में दैट नहीं लगता, लेकिन majorly most of the sentences में लगता है। इसका मतलब क्या कह रहा, कहा जा रहा है वो हम देख लेते हैं। वो ये कह रहा है कि he said है, तो अब यहाँ पे मैंने लिख दिया he asked, ठीक है। मैंने सबसे पहले रिपोर्टिंग वर्ब को चेंज कर दिया। स्टेप टू क्या है? ये जो हमने कॉमा लगाया हुआ है इस कॉमा को हटा दो, ठीक है, he asked. अब जब हम क्वेश्चन करते हैं, जैसे मैंने बताया दैट लगाना होता है, जब हम क्वेश्चन करते हैं तो दैट की जगह इफ लगा देते हैं, या तुम लगाओगे, मान लो अगर सिंपल सेंटेंस होता तो तुम लिख देते दैट। तो ये कॉमा हटाने के बाद आप इस तरीके का एक कंजंक्शन ऐड करते हो, ठीक है। ये हो गया तुम्हारा स्टेप नंबर टू। अब देखते हैं रिमूव द कोटेशन मार्क्स। इसका मतलब स्टेप नंबर थ्री में तुम्हारे ये कोटेशन मार्क्स भी चले जाएंगे, ओके, ये भी चला गया। अब हम आगे देखते हैं नेक्स्ट स्टेप का स्टेप क्या होता है। Next step number four, make changes as per the reporting verb. Understand the tense of the reporting verb. अब आपको क्या करना पड़ता है, इस चीज को देखो, मैंने यहाँ पे जो मेरा रिपोर्टिंग वर्ब है, इस रिपोर्टिंग वर्ब को देखो, ये प्रेजेंट टेंस में या पास्ट टेंस में है। मैंने यहाँ he says नहीं लिखा है, मैंने लिखा है सेड, ठीक है, मतलब उसने पास्ट की बात करी है। अब पास्ट की सबसे पहले यही देखो, ये जैसे अपन का सेंटेंस है, इसमें देखो ये पास्ट की बात कर रहा है या प्रेजेंट की। अब अगर ये प्रेजेंट की बात कर रहा है तब पूरा खेल अलग होगा, लेकिन अगर सेड बोला है तो पूरा खेल अलग होगा। देखते हैं कैसे। If the reporting verb is in the past tense, इसका मतलब क्या है, या तो सेड लिखा हुआ है या टोल्ड लिखा हुआ है। अगर पास्ट टेंस में है then पूरा का पूरा जो आपका जो कोटेड वाला स्टेटमेंट है ना, वो पूरा का पूरा पास्ट में चेंज हो जाता है। अंडरस्टूड? क्योंकि उसने कहा था कि वो गया था, अब आप पूरा का पूरा पास्ट में, अब आप ये नहीं बोलोगे उसने कहा था कि मैं आ रहा हूं, नहीं बोलोगे। अब आप बोलोगे उसने कहा था कि वो आ रहा था। आपको इस तरीके से चेंज करना पड़ेगा। तो अगर आपका जो रिपोर्टिंग वर्ब है वो पास्ट में है तो पूरा का पूरा जो आपका कोटेशन है, पूरा जो Direct Speech है वो पूरी की पूरी पास्ट में चेंज हो जाएगी। लेकिन अब ये कैसे होगी, जैसे मैंने बोला He said that he is coming. Suppose he said that he is coming, तो ये is बन जाएगा he said that he was coming. They said that they were there, they said that they had been there. अब ये was और were had been कैसे हो गया? Had been में कोई चेंज नहीं है, has और have में had हो गया, had था तो कोई चेंज नहीं है, do था तो did हो गया। अब ये एग्जैक्टली हुआ क्या, इसमें तुम अभी मत जाओ, अभी बस इतना समझो कि अगर वर्ब पास्ट का होता है ना तो पूरा का पूरा सेंटेंस पास्ट का हो जाता है। ये मैं आपको बाद में एक्सप्लेन करूंगी, ठीक है। ओके, अभी हम ये समझते हैं, अगर आपका जो टेंस होता है रिपोर्टिंग वर्ब का, मान लो कि वो जो होता है प्रेजेंट टेंस का है अगर या फ्यूचर टेंस का है, मतलब अगर लिखा हुआ है he says, अगर he says लिखा हुआ है या लिखा हुआ है he will say, इन दोनों में से अगर कोई भी चीज लिखी हुई है, अब आपके सेंटेंस में चेंजेस नहीं आएंगे, उसको आप पास्ट में नहीं चेंज करोगे। एग्जाम्पल देखते हैं। Isha says I am pretty. Isha कहती है कि वो खूबसूरत है। ईशा कहती है कि वो खूबसूरत है। Isha says that she is pretty. अब मैंने इसको पास्ट में चेंज नहीं किया, कुछ चेंजेस आए हैं, बेसिक चेंजेस आए हैं, लेकिन वो इसीलिए क्योंकि मैं कहूँगी, अगर तुमने कहा कि सपोज किसी लड़की ने मुझसे कहा अरे तुम्हें पता है मैं प्रिटी हूँ, तो मैं तुम्हें ये थोड़ी ना बताऊंगी वो कह रही थी कि मैं प्रिटी हूँ। अरे वो ये नहीं कह रही थी कि मैं प्रिटी हूँ, वो ये कह रही थी कि वो प्रिटी है, तो मुझे ये चेंज लाना पड़ेगा। मैं ये नहीं बोलूंगी Isha says that I am pretty, मुझे बोलना पड़ेगा Isha says that she is pretty. तो ये चेंज है, लेकिन मेरा टेंस चेंज नहीं होगा, प्रेजेंट से पास्ट नहीं होगा। Similarly Rohan will say, Rohan कहेगा I am tall, Rohan कहेगा I am tall, तो तुम इसको वैसे ही बोलोगे Rohan will say that he is tall, Rohan कहेगा कि वो टॉल है। तो जब आपका पास्ट में है तब तो पूरा सेंटेंस चेंज हो जाएगा पास्ट टेंस में, लेकिन अगर प्रेजेंट और फ्यूचर में है तो आपका सेंटेंस पास्ट में नहीं चेंज होगा, ठीक है। These are, there are three situations in which even if the reporting verb is in the past tense, we do not change the tenses in the reported speech. इसका मतलब अभी तो हमने समझा अगर present tense में और future tense में तो हम reported speech का tense change नहीं करते, लेकिन there are three more situations. पहली, अगर मैं कोई फैक्ट की बात कर रही हूँ, कोई यूनिवर्सल ट्रुथ के बारे में बात कर रही हूँ, जैसे कि the teacher told us, like for example the teacher said to us water boils at 100 degree Celsius. अब यार ये तो एक फैक्ट है कि पानी जो है वो 100 डिग्री पे उबल जाता है। अब ये एक फैक्ट है, तो मैं ये नहीं बोलूंगी टीचर ने कहा था कि पानी 100 डिग्री में उबल जाता था, नहीं, जब मैं यूनिवर्सल फैक्ट की बात करूंगी तो मैं बोलूंगी टीचर ने बोला कि पानी 100 डिग्री में उबल जाता है, तब मुझे पास्ट नहीं प्रेजेंट की ही बात करनी पड़ेगी। मैं क्या बोलूंगी? The teacher told us that water boils at 100 degree Celsius. और दूसरा क्या है? The reported speech has two clauses both in the past. अगर रिपोर्टेड स्पीच में दो क्लॉज हैं और दोनों के दोनों पास्ट में हैं, कैसे? Reena said to me Neha was tired so she did not go out to play with friends. अब यहाँ पे दो क्लॉजेस हैं, एक सेंटेंस है नेहा वाज टायर्ड, ये अपने आप में कंप्लीट सेंटेंस है। एक सेंटेंस बोल रहा है she did not go out to play with friends, ठीक है, so she did not go to play out with friends. अब जब एक सेंटेंस में दो नेगेटिव क्लॉजेस हैं, मतलब दो पास्ट के क्लॉजेस हैं, नेगेटिव नहीं, दो पास्ट के क्लॉजेस हैं। अब जब तुम इसे चेंज करोगे तुम बोलोगे रीना टोल्ड मी, क्योंकि सेड था, सेड टू मी, तुम्हारे पास ऑब्जेक्ट है कि किससे बात की, तो तुमने टोल्ड चेंज कर दिया, रीना टोल्ड मी that, ये जो कॉमा था ये हटा के हमने क्या लिख दिया, that Neha was tired so she did not go out to play with friends. अब क्योंकि दो क्लॉजेस हैं, दोनों नेगेटिव पास्ट में हैं, तब हम चेंजेस नहीं करेंगे। और थर्ड पॉइंट क्या है? The reported speech describes a situation which still exists when the speech is reported. उसने कहा था बारिश हो रही है और बारिश अभी भी हो रही है, तब तुम क्या बोलोगे? उसने कहा था कि बारिश हो रही है, क्योंकि वो अभी भी हो रही है। उस वक्त ये नहीं है कि बारिश रुक गई है। तो ऐसी कोई चीज जो अभी भी हो रही है, जैसे कि Mister Gupta said all the flights are delayed due to heavy rains. सारी की सारी फ्लाइट्स जो हैं वो सब की सब डिले हो गई हैं, लेट हो गई हैं because of heavy rains. अब यहाँ पे अभी भी लेट ही हैं, ठीक है, अभी भी फ्लाइट्स टाइम पे नहीं हुई है, तब हम कहेंगे Mister Gupta said that all the flights are delayed due to heavy rains. अब मुझे यहाँ पे कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है। सिमिलरली जैसे they said the sun rises in the east, तो मैं क्या कहूँगी, they said that the sun rises in the east. क्यों? क्योंकि ये एक फैक्ट है, मुझे इसमें कोई भी चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं। हाँ जी, सो, अब हमें क्या देखना है, से और टेल। ये मैं ऑलरेडी वैसे तो डिस्कस कर चुकी हूँ, बट इसमें क्या था, we always say something but we tell somebody. Do we know this? Yes we know this. मतलब अगर मैं किसी, मैंने सिर्फ लिखा है he said और मैंने नहीं लिखा वो किससे बात कर रहा है, तब जब मैं रिपोर्टिंग वर्ब को अपने वापस डायरेक्ट स्पीच से इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करूंगी, then I do not have to say he said और ही टोल्ड, मैं सिंपली लिख दूंगी he said. Reena said that she was reading a book. अब इधर पे उसने नहीं बताया उसने किससे बात करी है, तो हमने सीधा लिख दिया सेड। लेकिन अगर उसने बताया होता है कि वो किससे बात कर रही है, तब हम बोलेंगे उसने उसको बताया।
मैंने तुमसे, मैंने कहा और मैंने तुम्हें बताया, that's a difference. तो मैंने कहा I said, मैंने बताया I told. तो यहाँ पे हो जाएगा जब मैंने उसको बताया या रीना ने मुझे बताया तो I say Reena told me that she was reading a book. Are we clear with this? Yes, we are clear with this. अब नेक्स्ट चीज क्या हो रही है, अगर मैं ये वाला सेंटेंस देखूं मेरा, he said do you want some coffee. Now here मैंने लिखा है क्या, बताया क्या कि मैं किसी को बता रही हूँ, मैंने सिर्फ ये कहा, he said, उसने कहा क्या तुम्हें कुछ कॉफ़ी चाहिए, लाइक क्या तुम कॉफ़ी पियोगे। तो यहाँ पे टोल्ड मी नहीं आएगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पे मुझे नहीं पता किससे बात हो रही है। नेक्स्ट है आपका step number 5, make the following changes in the sentences. अब आता है भारी वाला काम। चलो पहली चीज बात करते हैं हम टेंसेस के बारे में, ठीक है। अब यहाँ लिखा है we change tenses when reporting in indirect speech. In the below table we are sharing how tenses change with indirect speech. किस तरीके से आपको टेंसेस को चेंज करना होता है, लेकिन सर आपको ये चीज़ याद होनी चाहिए कि अगर ये चेंजेस कब होंगे, जब मेरा रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में होगा। अगर मैंने सेज बोला है या will say बोला है तब तो कोई चेंज नहीं होंगे। तो हम ये मान के चल रहे हैं जो अब हम पढ़ने वाले हैं कि मेरा रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में है। अब हम देखते हैं चेंजेस कैसे होते हैं, ठीक है। चलो ये रहे आपके, ये रहा आपका टेबल। इसको देख के अब तुम बिल्कुल परेशान हो जाना, ठीक है। अरे मैम ये क्या निकाल दिया आपने, इतने की थोड़ी ना हो रही थी, लेकिन ये बहुत सिंपल है। हम इसको जब सेंटेंसेस के साथ समझेंगे then will be able to understand it well. Now let's go back here because we have to get one example. Now what is the example? सबसे पहले हम एक सिंपल प्रेजेंट टेंस का एग्जांपल ले लेते हैं, ठीक है। He said, जैसे कि अब यहाँ पे मेरा, मेरा टेबल क्या कहता है, अगर मेरा कोई सेंटेंस सिंपल प्रेजेंट टेंस में है तो मुझे उसे पास्ट सिंपल में कर देना है। क्यों? क्योंकि मैंने बताया था रिपोर्टिंग वो पास्ट में है ना, सबको पास्ट में कर दो, ऐसे जुप करके पास्ट में कर दो। सिंपल पास्ट, पास्ट मतलब सिंपल प्रेजेंट सिंपल पास्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। प्रेजेंट कंटिन्यूअस है तो पास्ट कंटिन्यूअस में कन्वर्ट हो जाएगा। प्रेजेंट परफेक्ट है तो पास्ट परफेक्ट में होगा। लेकिन अगर आपके पास यहाँ पे, अच्छा अगर पास्ट सिंपल है, इतना तो समझ में आ गया, ठीक है, सिंपल प्रेजेंट है सिंपल पास्ट में हो गया, present continuous past continuous, present perfect past perfect, ये ठीक है। अब जब तुम पास्ट सिंपल हो तो पास्ट सिंपल को पास्ट सिंपल में तो करोगे नहीं, तो पास्ट सिंपल को पास्ट परफेक्ट में चेंज कर दोगे। इसको हम किस में करेंगे, पास्ट परफेक्ट में चेंज कर देंगे। अगर पास्ट कंटिन्यूअस है तो उसको पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में कर देंगे, और अगर पास्ट परफेक्ट है तो अब उसका क्या ही चेंज करेंगे, तो उसको वैसे का वैसे ही रहने देंगे, no change. Similarly past perfect continuous है तो भी ये हमारे हाथ से निकल चुकी है ये वाली जो केस है, तो इसमें भी कोई चेंज नहीं होगा। और जहां हम कोई यूनिवर्सल ट्रुथ की बात करते हैं, जैसे वाटर बॉयल्स एट 100 डिग्री सेल्सियस और the sun rises from the east, तो मैं यहाँ पे again I would not change anything, क्योंकि यहाँ पे हम फैक्ट्स की बात कर रहे हैं जो हम ऑलरेडी समझ चुके हैं।
समझ आया? एक बार रिपीट करते हैं। सिंपल प्रेजेंट बन जाएगा simple past, present continuous past continuous, present perfect past perfect. ठीक है, अगर मैंने बोला सिंपल पास्ट तो सिंपल पास्ट बन जाएगा पास्ट परफेक्ट। अब वो एक कदम आगे चला जाएगा, सिंपल पास्ट बन जाएगा पास्ट परफेक्ट। अगर पास्ट कंटिन्यूस है तो वो बन जाएगा पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस, लेकिन अगर पास्ट परफेक्ट है तो कोई चेंज नहीं आएगा, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस है तो भी कोई चेंज नहीं आएगा। अब इस चीज को समझते हुए हम समझेंगे ये इतने सारे जो हमारे पास एग्जाम्पल्स हैं, देखते हैं। Hina said I walk, Hina ने कहा मैं चलती हूँ, ठीक है। हिना सेड I walk, अब मैं बोलूंगी हिना सेड, यहां पे देखो जो जो चेंजेस हो रहे हैं, हिना सेड, अब सेड के बाद ये जो कॉमा था ये मैंने हटा दिया और इसकी जगह लगाया मैंने दैट, ठीक है। अब मैं ये तो नहीं बोलूंगी ना हिना ने कहा कि मैं चलती हूँ, मुझे यही बोलना पड़ेगा ना हिना ने कहा कि वो चलती है। अब चलती है नहीं रह जाएगा, ये हो जाएगा चलती थी। सिंपल प्रेजेंट जो है उसको मैं चेंज कर दूंगी सिंपल पास्ट में, मैं बोलूंगी हिना सेड that she, अब वॉक जो होगा उसका पास्ट टेंस हो जाएगा walked. Hina said that she walked. अब यहां पे कोटेशन मार्क्स गए, कॉमा गया। Are we clear with this? मैंने सिंपल प्रेजेंट को सिंपल पास्ट में चेंज कर दिया। सेकेंड सेंटेंस देखते हैं जहां पे मैं प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस की बात कर रही हूँ। अगेन जैसे कि मैंने एक्टिव पैसिव में बोला था कि टेंसेस का नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है, सिमिलरली यहाँ टेंसेस का नॉलेज होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। Deepak said I am having tea, मैं चाय पी रहा हूँ, बहुत ही महान काम कर रहा हूँ। तो हम क्या बोलेंगे यहाँ पे, दीपक सेड। अब लिखा हुआ है कि किससे बात कर रहा है, नहीं तो टोल्ड वगैरह कुछ नहीं आएगा। दीपक सेड that, ये कॉमा हटा और लगा दिया हमने that, quotation marks हटे। अब बोलेंगे I am having tea. Deepak क्या है, दीपक जो है एक आदमी है, तो इसके लिए प्रोनाउन ही यूज होगा या she use होगा। अब जितने लोगों को लग रहा है she use होगा, बिल्कुल ऐसा मत करना, ही ही यूज करना। तो क्या हो जाएगा, दीपक सेड that he, अब ये एम था उसको कर दो वॉज, हैविंग, हैविंग ही रहेगा क्योंकि प्रेजेंट कंटिन्यूस पास्ट कंटिन्यूस में चेंज हो गया, टी को लिख दो टी, कोटेशन मार्क को करो दफा दफा। Are we clear with this? क्या किया हमने, प्रेजेंट कंटिन्यूस को पूरा का पूरा पास्ट कंटिन्यूस में चेंज कर दिया। Let's see this once more. अगर मैंने यहां पे कहा स्वाति सेड, मैं जब भी कोई एग्जाम्पल लेती हूँ मुझे मेरा ही नाम याद आता है, कोई बात नहीं। Swati said you are writing a paper, you are writing a paper, ठीक है, full stop, double inverted commas, इसी तरीके से लिखते हैं। अब जब मुझे इसको Indirect speech में चेंज करना पड़ेगा तो क्योंकि मुझे नहीं पता स्वाति ने किससे बोला तो मैं लिख दूंगी स्वाति सेड। अब ये कॉमा हट गया, कॉमा की जगह क्या लग गया, हमने लगा दिया दैट, ठीक है। अभी हम सिंपल सेंटेंस की बात कर रहे हैं, कोई इंटरोगेटिव नहीं, कोई इंपेरेटिव नहीं। स्वाति सेड that. अब स्वाति ने कहा you are writing a paper. अब मुझे नहीं पता कि वो यू जो है वो क्या है। Swati said that you are writing a paper, और चलो इसको यू को अभी हटा देते हैं। मैंने बोला I am writing a paper. Swati ने कहा वह पेपर लिख रही है। तो स्वाति अब एक लड़की है तो मेरे को लिखना पड़ेगा that I की जगह मैं लिख दूंगी शी। अब शी के साथ क्या मैं एम लिख सकती हूँ? बिल्कुल नहीं। मुझे पास्ट का लिखना है तो पास्ट में सिंगुलर के लिए मैं लिखूंगी वॉज और बाकी वैसे का वैसा रहेगा क्योंकि आईएनजी वर्ब में तो लगेगा ही राइटिंग अ पेपर। स्वाति ने कहा कि वह पेपर लिख रही थी, कोटेशन मार्क्स नहीं आएंगे। Are we clear with this? समझ में आया हमने क्या किया? अब अगर मेरा सेंटेंस जो है वो प्रेजेंट परफेक्ट का है, प्रेजेंट परफेक्ट में क्या आता है, हैज आता है या हैव आता है और वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है, राइट? तो Ayesha said Honey has left for school. अब यहाँ हनी हम खाने वाले हनी की बात नहीं कर रहे, हम किसी लड़की की बात कर रहे हैं, ठीक है। आयशा ने कहा Honey has left for school, Honey school के लिए निकल चुकी है। अब मुझे जब इसे Indirect speech में करना पड़ेगा, मैं बोलूंगी आयशा सेड that, ये कॉमा हटा और ये दैट आ गया, ठीक है। आयशा सेड that Honey अब हैज हो जाएगा हैड, that's it. क्यों? क्योंकि प्रेजेंट परफेक्ट से पास्ट परफेक्ट में करते टाइम सिर्फ हैज का हैड हो जाता है, बाकी कोई चेंज नहीं आता। So Ayesha said that Honey had left for school, inverted commas चले गए। क्लियर? नेक्स्ट देखते हैं, Vidisha said Ananya took pasta. Vidisha ने कहा अनन्या ने पास्ता लिया, ठीक है। तो हम बोलेंगे विदिशा सेड that. अब ये सिंपल पास्ट टेंस है, सिंपल पास्ट को हमें करना होता है पास्ट परफेक्ट में, तो मैं बोलूंगी Vidisha said that Ananya. Past perfect क्या होता है, मतलब हैड यूज करना है और वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज करना है। तो अनन्या हैड, वर्ब है तुम्हारा टेक, तो टेक का थर्ड फॉर्म हो जाएगा taken. Vidisha said that Ananya had taken pasta. Okay, अभी ये जो सेंटेंसेस है जो हम एक एक देख रहे हैं, अभी हम बहुत सारे एक्सरसाइजेस करेंगे, बहुत सारे सेंटेंसेस समझेंगे, तब आपको ये चीज़ बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगी। अभी तो मैंने आपको सिर्फ एक एक एग्जाम्पल दिया है कि चेंजेस किस तरीके से होते हैं। अगर मेरे पास पास्ट कंटिन्यूस टेंस है तो पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस हो जाता है। पास्ट कंटिन्यूस में होता है सब्जेक्ट प्लस वॉज आता है या वर आता है और मेरा वर्ब में आईएनजी फॉर्म आ जाता है।
जब मैं पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस की बात करती हूँ तो सब्जेक्ट आ जाता है प्लस क्या आएगा, हैड बीन और वर्ब में आईएनजी फॉर्म। ठीक है, काफी लंबा चौड़ा अपना चैप्टर खिंच जाता है। तो यहाँ क्या हो जाएगा, they told we were living in Paris, उन्होंने कहा हम पेरिस में रह रहे थे। ठीक है, तो ये हो जाएगा दे टोल्ड दैट, कॉमा गया दैट आ गया। ठीक है, they told that inverted commas गए। अब उन्होंने कहा कि वे, अब वे के लिए हम हम यूज नहीं करेंगे, हम ये नहीं बोलेंगे उन्होंने कहा कि हम पेरिस में रह रहे थे, उन्होंने कहा कि वे पेरिस में रह रहे थे, तो दे आ जाएगा दे। अब यहां से अपन को यूज करना पड़ेगा हैड बीन और वर्ब का ING form, they had been living in Paris, they had been living in Paris. अब हम देखते हैं अगर तुम्हारे पास सिंपल फ्यूचर का टेंस है, सिंपल फ्यूचर का टेंस किसमें चेंज हो जाता है, like I will go to Sri Lanka. अब इसमें यहाँ पे आप मॉडल वर्ब को समझो, विल जो है ना ये चेंज हो जाएगा वुड में, विल का चेंज हो जाएगा वुड। कैसे? Ramesh said I will go to Sri Lanka, मैं बोलूंगी Ramesh said that he would go to Sri Lanka, बस इतना ही करना है। Similarly Aishwarya said they will be watering plants, तो तुम बोलोगे Aishwarya said that they would be watering plants and that's it. Are we clear with this? This was our concept जहां पे हमने समझा कि पहली चीज जो सेवन पॉइंट्स हैं हमारे, जिसमें एक रिपोर्टिंग वर्ब चेंज करना होता है, टेंसेस चेंज करने होते हैं, काफ़ी सारी चीज़ें चेंज करनी होती है। पहली अभी हमने टेंसेस पढ़ लिए, अभी हमारे पास बहुत कुछ करना बाकी है। ठीक है, direct indirect speech में आपने पहली चीज़ समझ ली कि टेंसेस कैसे चेंज किए जाते हैं। Okay, I am going to see you soon in my next video, जहां हम बात करेंगे मॉडल्स कैसे चेंज होते हैं, प्रोनाउंस कैसे चेंज होते हैं, ब्ला ब्ला ब्ला, बहुत सारी बातें हैं। ठीक है, so see you soon, take care of yourself, bye bye.